Assalamu alaikum my dear students, I hope you are all doing good. Dear students, आप सबको पता होगा कि जिसने मेरा प्रीवियस लेक्चर देखा होगा, आपको पता होगा कि हमने polar coordinates of a point previous lecture में डिस्कस किया था। तो आज हमें इस लेक्चर में इसी के रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस करने हैं जिनको एग्ज़ाम में आने के चांसेस हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, जो ये हमारा लेक्चर है polar coordinates of a point, उसके बाद हम और कुछ कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे, ये देखिएगा। और ये जो हमारा ये आज का लेक्चर है, ये लास्ट लेक्चर होगा टू डी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, टू डायमेंशनल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, ठीक। उसके बाद जो हमारा लेक्चर होगा वो होगा थ्री डी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पे, ठीक। ये चैप्टर जो था ये बहुत बड़ा था क्योंकि उसमें टू डी भी था, टू डी अलग से और टू डी अलग से, थ्री डी और टू डी अलग अलग, ये सेपरेट टॉपिक्स हैं, इसलिए इस ये चैप्टर बहुत बड़ा था, इसको टाइम लगा हमें। तो हम नेक्स्ट लेक्चर में टू डी, हमारे आज का ये जो ये लेक्चर है उसमें हमारा टू डी डायमेंशनल ज्योमेट्री वो हमारा कंप्लीट होगा इस लेक्चर में। उसके बाद हम three D coordinate geometry discuss करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ओके डियर स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे आज का ये lecture polar coordinates of a point, उसके रिलेटेड कैसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, ये देखिएगा। Find the polar coordinates of a point one comma one. मैंने आपको कल ही बताया था कि पोलर कोऑर्डिनेट थोड़ा सा यहाँ पे रिवाइज करेंगे। Polar coordinates of a point होता क्या है, आपको पॉइंट दिया गया होगा एक्स कमा वाई, ये कोई पॉइंट है, ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में है, तो आपको ये पॉइंट दिया गया होगा, आपको इस पॉइंट को कन्वर्ट करना है किसमें, पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में, that is R comma theta, ठीक। तो ये पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है, ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है जिसमें एक्स वाई होगा। तो हमें यही एक्स वाई दिया गया होगा पॉइंट, तो आपको इस पॉइंट को चेंज करना है इसमें पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में, that is R comma theta. तो कैसे करते हैं, मैंने आपको बताया आर किसके बराबर होता है, root of x square plus y square, ये भी मैंने आपको डिस्कस किया था। और जो इसमें दूसरा वेरिएबल है दैट इज थीटा, वो किसके बराबर होता है, tan inverse of y by x, ठीक। तो इसी के रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम्स में, ये देखिएगा। Find the polar coordinates of a point one comma one. आपको पोलर कोऑर्डिनेट यहाँ पे फाइंड करना है, किस पॉइंट यहाँ पे गिवन है, that is one comma one. तो यहाँ पे जो ये पॉइंट है one comma one, it means here that जो फर्स्ट यहाँ पे कोऑर्डिनेट है that is x coordinate and the second coordinate is y coordinate, जो मैंने कल के लेक्चर में भी बताया था। एक्स कोऑर्डिनेट को हम क्या क्या नाम देते हैं, मैंने आपको बताया था, कमेंट सेक्शन में बताना इसका आंसर। इसको हम एब्सिसा बोलते हैं और जो वाई कोऑर्डिनेट का पॉइंट होता है इसको हम ऑर्डिनेट कहते हैं, एब्सिसा एंड ऑर्डिनेट। मैंने आपसे ये डिस्कस किया था। तो आपको अब यहाँ पे पॉइंट दिया गया है वन कामा वन और आपको क्या निकालना है, पोलर कोऑर्डिनेट यहाँ पे निकालना है। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे आपको x है वन के बराबर और y भी है वन के बराबर, तो आपको पोलर कोऑर्डिनेट में इसको कन्वर्ट करना है, that is r comma theta. अब r आपको पता है r किसके बराबर है, r is equal to root of x square plus y square, जो मैंने आपको कल के लेक्चर में बताया कैसे, ठीक। तो यही मैंने यहाँ पे लिखा r is equal to root of x square plus y square, this implies r is equal to, यहाँ पे x आपका गिवन है, y भी आपको गिवन है, ये इसमें पुट कीजिएगा आपको r का वैल्यू आएगा, that is one square plus one square that is two, root यहाँ पे है तो रूट टू आया यहाँ पे आपका r, ठीक। तो ये फर्स्ट यहाँ कोऑर्डिनेट है, फर्स्ट कोऑर्डिनेट है। अब आपको सेकंड कोऑर्डिनेट निकालना है, दैट इज थीटा। थीटा किसके बराबर होता है, tan inverse of y by x. वो निकालने के लिए डियर स्टूडेंट्स अब देखिएगा यहाँ पे आपको हम टू डी पढ़ रहे हैं तो हम यहाँ पे टू डायमेंशनल ये सिस्टम बनाएंगे, ठीक। और आपको यहाँ पे वन कमा वन पॉइंट है, इट मीन्स आपको यहाँ से यहाँ तक x जो कोऑर्डिनेट है वो वन है, x एक्सिस यही है ना, तो इसी पे वन लो, वन यूनिट्स यहाँ पे लो, वो यहाँ पे आएगा। और y का कोऑर्डिनेट भी वन है, वो भी आप वन लो, ठीक। तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस ड्रॉ करो, आपको यहाँ पे पॉइंट बना बनेगा P of x comma y, ठीक। x यहाँ पे वन के बराबर है, y भी यहाँ पे वन के बराबर है, दैट जो पॉइंट आपको मिलेगा वो मिलेगा वन कामा वन। तो इसी वन कामा वन को आपको चेंज करना है पोलर कोऑर्डिनेट में, ठीक। तो मैंने आपको कल के लेक्चर में ही बताया था, अगर हम ये यहाँ पे ज्वाइन करेंगे आपको राइट एंगल ट्रायंगल मिलती है, ठीक। ये आपको राइट एंगल ट्रायंगल बनी यहाँ पे दिस, तो इसके साथ जो एंगल बनता है वो है थीटा, और इसके साथ जो ये वाला हाइपोटेन्यूज है, लार्जेस्ट साइड है, दैट इज आर, ठीक। तो आर आपने निकाला अब, that is x square plus y square, that is one square, Pythagoras theorem apply कीजिएगा तो वो आपको आया रूट टू। अब आपको यहाँ पे टेन थीटा फाइंड करना है, ठीक। आपको यहाँ पे टेन थीटा फाइंड करना है, तो ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है। मैंने आपको कल के लेक्चर में बताया कि टेन थीटा किसके बराबर होता है, परपेंडिकुलर डिवाइड बाय बेस। आपको याद है वो ट्रिक जो मैंने बताया था, some people have curly black hair to present beauty. और मैंने दूसरा क्या बताया था, पख सा बाया पख हलवा हसा बनाओ, ठीक। तो ये है टेन थीटा। टेन का क्या फार्मूला होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस। तो यहाँ पे देखिएगा ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है। आपको एग्जाम में बहुत कम टाइम लगेगा, बस यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश एक्सप्लेन करती हूँ, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा टाइम लगता है।
तो ये राइट एंगल ट्रायंगल है, आपको थीटा यहाँ पे टेन थीटा निकालना है दैट इज़ थीटा यहाँ पे है दिस इज़ थीटा here तो परपेंडिकुलर उसका क्या आएगा, ये वाला दैट इज़ यहाँ वन ठीक? डिवाइड बाई बेस क्या आएगी, वो है, वो भी वन है बेस ये साइड है परपेंडिकुलर ये है तो बे perpendicular by base that is one divide by one तो आपका टेन थीटा किसके बराबर आया? वन के बराबर। तो डियर स्टूडेंट्स अब आपको टेन थीटा का वैल्यू मिला, वो वन है। आपको अब यहाँ पे टेन चेंज करना है तो आप सबको पता होगा, अगर नहीं भी पता होगा ये याद रखिएगा टेन फोर्टी फाइव डिग्री होता है वन के बराबर। याद रखा, जो टेन फोर्टी फाइव है वो फोर्टी फाइव डिग्री वो वन के बराबर होता है। तो हम वन के बदले टेन फोर्टी फाइव लिखेंगे। अब आपका ये क्वेश्चन होगा, हम कैसे याद रखेंगे tan forty five is equal to one. उसके लिए मैं आपको लास्ट में ट्रिक बताऊंगी, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम वेस्ट होगा, मैं आपको वो भी बताऊंगी। वो थोड़ा एक टेबल है, आपको बस साइन का याद रखना है, फिर आप कॉस का भी निकाल सकते हो, टेन का भी निकाल सकते हो, सारे वैल्यूज़ आपको बस साइन का याद रखना है, वो मैं आपको अभी बताऊंगी लास्ट में, ठीक है। तो अब यहाँ पे इस वन के बदले आपने क्या लिखा, tan of forty five, because tan forty five is equal to one, okay. तो यहाँ पे अब आपको tan theta is equal to tan forty five आया। तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे भी टेन, यहाँ पे भी टेन, ये कैंसिल होगा, तो आपका थीटा का वैल्यू क्या आया, फोर्टी फाइव डिग्री। एक्चुअली यहाँ पे ये टेन कैसे कैंसिल होता है ये देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे, यहाँ पे जो ये टेन थीटा आपको बराबर आया टेन ऑफ फोर्टी फाइव, ठीक। एक्चुअल में होता क्या है, यहाँ पे थीटा आप रखिएगा, ठीक, थी ओनली थीटा, जो ये टेन है ये यहाँ शिफ्ट होता है, बट ये आता है यहाँ पे अब टेन ऑफ इनवर्स। जैसे प्लस अगर यहाँ पे होता, वो अगर राइट हैंड साइड शिफ्ट जाता वो माइनस आता था, ऐसे ही जो टेन है यहाँ पे ये अगर शिफ्ट हम करेंगे राइट हैंड साइड तो ये टेन इनवर्स आएगा, और इसके साथ अपना टेन है, टेन और है ये फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक। तो टेन इनवर्स टेन, देखिएगा ये है टेन, उसके साथ है टेन इनवर्स। टेन इनवर्स का मतलब है वन बाई टेन, जैसे थ्री इनवर्स उसका क्या मतलब होता है वन बाई थ्री, ऐसे ही टेन इनवर्स का मतलब होता है अपोजिट, यानी कि उसका reciprocal, that is one by ten. तो टेन टेन कैंसिल होगा, ऐसे ही ये यहाँ पे जो मैंने बताया टेन टेन कैंसिल हुआ, तो हमने शॉर्ट में किया। एक्चुअली प्रोसीजर क्या है जो मैंने बताया, एक्चुअली क्या होता है ये टेन यहाँ शिफ्ट होता है बट ये इनवर्स में जाता है। जब इनवर्स में जाएगा टेन इनवर्स तो उसको उल्टा पलट करो, उसको ऐसे भी लिखो one by ten, because tan inverse को हम लिख सकते हैं वन बाई टेन। जैसे हम टू इनवर्स होगा उसको हम लिखते हैं वन बाई टू, ऐसे ही टेन इनवर्स को हम लिख सकते हैं वन बाई टेन। और यहाँ पे अपना टेन है ऊपर, तो ऊपर भी टेन नीचे भी टेन, ये कैंसिल होगा। वैसे ही यहाँ पे हमने ये कैंसिल किया है। सो आपको क्या बचा यहाँ पे, theta is equal to forty five. तो थीटा आपका क्या निकला, फोर्टी फाइव डिग्री, ओके।
तो अब आपको इसको पोलर कोऑर्डिनेट में चेंज करना है। Polar coordinates of a point R वो किसके बराबर होता है? आर कॉस थीटा और साइन थीटा, जो मैंने कल के लेक्चर में आपको बताया था। तो आर का वैल्यू आया डियर स्टूडेंट्स वो है रूट टू, वही दो। कॉस, कॉस लिखो, थीटा का वैल्यू क्या आया? 45 डिग्री, यही लिखा मैंने। सीधे यहाँ पे क्या किया, आर और थीटा का वैल्यू पुट किया, ठीक। तो आपके क्या मिला यहाँ पे, polar coordinates of a point. तो जो पॉइंट था, पॉइंट क्या था, P of one comma one. तो उसके जो पोलर कोऑर्डिनेट्स हैं, ये था कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में, उसका जो पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम है वो क्या आया, root two cos forty five. ऐसे ही यहाँ पे आर है, आर का वैल्यू रूट टू है, साइन थीटा का वैल्यू फोर्टी फाइव है। तो आपको पोलर कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे क्या मिला, root two cos forty five degree, root two sine forty five degree. आपको ऐसे ही रखना है, ऑप्शन इसी में कॉस और साइन में होगा, ठीक डियर स्टूडेंट्स। I think कि आपको यहाँ तक क्लियर हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसी के रिलेटेड है। Find the polar coordinates of a point root three comma one. तो आपको यहाँ पे पॉइंट फिर से गिवन है, ये है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में, आपको उसको चेंज करना है पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में। सिंपल है डियर स्टूडेंट, जैसे हमने ऊपर किया, पहले हम आर का वैल्यू निकालते हैं बिकॉज यहाँ पे ये एक्स कमा वाई में है, तो आपको इसको चेंज करना है आर कमा थीटा में। तो आर किसके बराबर होता है, root of x square plus y square, जो मैंने यहाँ पे लिखा। तो एक्स यहाँ पे रूट थ्री है, वाई यहाँ पे वन है। फर्स्ट जो पॉइंट होता है वो होता है एक्स का कोऑर्डिनेट और जो सेकंड होता है वो होता है वाई का कोऑर्डिनेट। वैसा ही मैंने यहाँ पे एक्स का वैल्यू दिया रूट थ्री, वाई का वैल्यू दिया वन। तो यहाँ पे रूट थ्री उसका फॉर्मूला का स्क्वायर है। सो डियर स्टूडेंट्स रूट और स्क्वायर यहाँ पे कैंसिल होगा, तो यहाँ पे क्या बना, थ्री, ओनली थ्री, और वहाँ पे वन स्क्वायर है that is one, one square in one into one वो क्या होता है वन ही, और है उसका रूट, तो three plus one that is four, और है रूट। तो यहाँ पे रूट कैसे ख़त्म होगा, रूट फोर का रूट क्या आता है टू, तो यहाँ पे two two R, two cross two, दो बार करना है, वही मैंने यहाँ पे लिखा टू स्क्वायर और अपना रूट रखा, तो स्क्वायर और रूट कैंसिल होता है डियर स्टूडेंट्स, आपको आर का वैल्यू क्या आया टू, ठीक। तो अब आपको आर का वैल्यू आया, उसके बाद आपको किसका वैल्यू चाहिए, थीटा का। तो यहाँ पे आपको अब टेन थीटा निकालना है। थीटा निकालने के लिए डियर स्टूडेंट्स आपको टेन थीटा का वैल्यू चाहिए। तो टेन थीटा किसके बराबर होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, पख सब बाया पख हलवा हसा बनाओ। तो उसमें जो लास्ट लास्ट है वो है परपेंडिकुलर बाय बेस। तो यहाँ पे परपेंडिकुलर वो होता है वाई बाय एक्स। आप अब ये शॉर्ट में याद रखो, परपेंडिकुलर बाय बेस ये होता है पॉइंट, पहला पॉइंट है वाई, डिवाइड बाय करना होता है एक्स का कोऑर्डिनेट पॉइंट यहाँ पे है। जो पॉइंट आपको गिवन होगा ना, ये टेन थीटा बराबर होता है वाई का पॉइंट डिवाइड बाय एक्स का कोऑर्डिनेट पॉइंट, ठीक।
तो वही मैंने यहाँ पे लिखा y बाई एक्स अगर आप फिगर भी बनाओगे आपको वहाँ से भी यही निकलेगा। तो y यहाँ पे क्या है, y का कोऑर्डिनेट क्या है, वो है वन, तो वन लिखा। X का कोऑर्डिनेट क्या है, रूट थ्री, वही लिखा। तो आपका tan थीटा किसके बराबर आया, वन बाई रूट थ्री। तो अब आप सबको पता है टेन थर्टी जो है वो वन बाई रूट थ्री के बराबर होता है। कैसे, मैं आपको अभी समझाऊंगी, बट ये याद रखिएगा टेन की जो वैल्यूज़ है वो आप याद करके रखिएगा। टेन थर्टी होता है बराबर वन बाई रूट थ्री, तो यहाँ पे वन बाई रूट थ्री है, उसके बदले आप लिख सकते हो टेन ऑफ थर्टी डिग्री। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे भी टेन, यहाँ पे भी टेन, जैसे मैंने ऊपर बताया था ये टेन शिफ्ट होता है right hand side but inverse में, तो टेन इनवर्स टेन कैंसिल होगा, या आप सीधे यहाँ ही कर सकते हो। तो टेन टेन कैंसिल, आपको थीटा का वैल्यू मिला यहाँ पे थर्टी डिग्री। तो आपको अब आर का भी वैल्यू आया, थीटा का भी वैल्यू आया, तो इसमें पुट कीजिएगा polar coordinates of a point is equal to P of r cos theta और साइन थीटा। आर को अपना वैल्यू दो, दैट इज़ टू, यहाँ पे टू निकला आर का वैल्यू, और कॉस थीटा का वैल्यू थर्टी आया तो वो लिखो एंड टू साइन थर्टी, ये आपका आंसर है। ठीक डियर स्टूडेंट्स, उसके बाद अगर कोई भी क्वेश्चन होगा प्लीज़ आप उसके रिलेटेड जो ये polar coordinate of a point है उसके रिलेटेड ऐसे ही क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम्स में, तो आप ट्राई करना, अपनी जगह प्रैक्टिस करना, कई क्वेश्चन लेना तो उनको प्रैक्टिस करना। ठीक, उसके बाद आप हमारा नेक्स्ट कंसेप्ट जो है वो है टू पॉइंट फार्मूला। ठीक डियर स्टूडेंट, ये हमारा लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर, इस टू डी कोऑर्डिनेट सिस्टम का, that is two point formula, और हम बोल सकते हैं point form of a line. तो इसमें क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, अभी तक जो आपने पढ़ा आप एक पॉइंट होगा होता था वहाँ पे, और आप यहाँ इक्वेशन होती थी लाइन के, तो आप वहाँ पे जो वेरिएबल गिवन होगा या इक्वेशन ऑफ लाइन फाइंड करनी थी वो आप निकालते थे। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको दो पॉइंट्स गिवन हैं। ठीक, आप उन दो पॉइंट्स को आप ज्वाइन करते हो तो आपको फिर ये लाइन बनती है। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको उसी लाइन की इक्वेशन फाइंड करनी है। ठीक, यही होता है टू पॉइंट फार्मूला और point form of a line. तो दो पॉइंट्स गिवन होंगे आपको, फॉर एग्जांपल ये ए है, ये बी है, दो पॉइंट्स हैं, उनको इस पॉइंट्स को आप ज्वाइन कीजिएगा आपको लाइन बनेगी। तो आपको इक्वेशन ऑफ लाइन फाइंड करनी है, कैसे करोगी ये मैं बताऊंगी यहाँ पे। तो टू पॉइंट फार्मूला क्या है, equation of line passing through points. तो इक्वेशन ऑफ लाइन आपको फाइंड करनी है जो पास हो जाती है दो पॉइंट्स को, एक पॉइंट है A of x one comma y one and B of x two comma y two, वो बराबर होता है y minus y one is equal to x minus x one into y two minus y one divide by x two minus x one. Dear students, ये आप यहाँ पे इसको आप याद कीजिएगा, ये क्या है फॉर्मूला है किसकी, टू पॉइंट फार्मूला।
ये कैसे आता है? अगर आपको अब ये डाउट होगा कि ये फार्मूला कैसे आता है डियर स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे दो पॉइंट्स हैं, ये दो पॉइंट्स हैं। जो पहला पॉइंट है, मैंने आपको स्लोप की फॉर्म बताया था, तो वो होता है coefficient difference between the y coordinates divide by difference of x coordinates. तो difference of x y coordinate divide by difference of x coordinate. तो यहाँ पे क्या होता है, y two minus y one, अगर वाई, वाई का पॉइंट होगा, दो पॉइंट जो हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, वो आता था y two minus y one divide by x two minus x one. तो यहाँ पे बी पॉइंट भी है, तो इसके भी स्लोप के उसको भी आएगा y, y two minus y one, coefficient difference निकालनी है वाई के कोफिशिएंट्स और divide by x two minus x one. तो ये इसके भी जो स्लोप है ये इसके बराबर है और इसका जो भी स्लोप है वो इसके बराबर है। इसी को कंबाइन करना है बिकॉज यहाँ हम टू पॉइंट के फॉर्म, टू पॉइंट्स के रिलेटेड पढ़ते हैं। जब हम इसको कंबाइन करते हैं हमें ये फॉर्मूला मिलती है। तो डिराइवेशन यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, बट मैंने आपको ऊपर ऊपर बताया, लेकिन आपको क्या करना है, क्वेश्चंस कैसे आते हैं एग्जाम में और आपको ये फॉर्मूला उसमें पुट आउट करना है। सिंपल है, y minus y one, actually ये x माइनस एक्स वन यहाँ पे डिवाइड था, तो ए पॉइंट का यहाँ पे स्लोप बना, ठीक। फिर बी पॉइंट का ये स्लोप है, सिंपल जैसे आप स्लोप निकालते थे ए पॉइंट का, एक पॉइंट का जो मैंने प्री लेक्चर में डिस्कस किया था, I think fifth fourth lecture में मैंने डिस्कस किया था। तो हम स्लोप कैसे निकालते थे, y two minus y one मैंने बताया था, divide by x two minus x one, जब वो ट्रिक भी दिखाई थी, तो वही मैंने इसको वही उसी फार्मूला को यहाँ पे दो पॉइंट्स हैं, दो पॉइंट्स को कंबाइन करना है, आपको ये फार्मूला मिलेंगी। तो इसी फार्मूला से आपको इक्वेशन ऑफ लाइन मिलेंगी, ठीक। सिंपल आप याद रखोगे, y minus y one is equal to x minus x one into y two minus y one divide by x two minus x one. तो इसे आप क्या फाइंड करोगे, इक्वेशन ऑफ लाइन, ठीक। अगर आप चाहते हो कि हम इसको स्लोप फॉर्म ऑफ लाइन में लिखेंगे तो आप लिख सकते हो डियर स्टूडेंट्स, कैसे, y माइनस वाई वन मैंने सीधे लिखा है, ये जो यहाँ पे ये y two minus y one divide by x two minus x one, ये स्लोप के बराबर होता है, m के बराबर होता है, अगर आपको पता होगा मैंने जो दिखाया था। तो इसके बदले हम m लिखेंगे। तो अगर आप इसको सॉल्व कीजिएगा यहाँ पे y माइनस वाई वन, इसको इसके साथ multiply m x minus m x one, तो इसको फिर से थोड़ा सा सॉल्व कीजिएगा, आपको यहाँ पे y is equal to m x plus c. तो ये जो यहाँ पे ये इक्वेशन है इसको आप यहाँ पे स्लोप फॉर्म ऑफ लाइन भी मिला, ठीक है। तो आप क्वेश्चन एग्जाम में कैसे पूछते हैं, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, ये देखिएगा dear students. Find the equation of a line, आपको लाइन इक्वेशन ऑफ लाइन यहाँ पे फाइंड करनी है, जो पास, जो वो लाइन पास होती है दो पॉइंट्स में, ए पॉइंट है और बी पॉइंट। ए पॉइंट यहाँ पे है थ्री कमा टू और बी पॉइंट है फोर कमा फाइव। तो ये दो पॉइंट्स गिवन है, आपको इक्वेशन ऑफ लाइन फाइंड करनी है। कैसे आप करोगे, ये जो मैंने ऊपर फार्मूला बताई है ये वाली, इसी फार्मूला से। तो यहाँ देखिएगा आपको इक्वेशन ऑफ लाइन निकालनी है तो आपको पता है ऊपर वाली formula y minus y one is equal to y two minus y one divide by x two minus x one into x minus x one. तो अगर आप यहाँ पे देखिएगा एक्स वन यहाँ पे क्या है, ये जो थ्री कामा टू है ये है x one comma y one, ठीक है, और ये जो फोर कामा फाइव है ये है x two comma y two. Okay students, तो यहाँ पे एक्स थ्री कामा टू है x one comma y one, four comma five है x two comma y two. तो यहाँ पे देखिएगा एक्स वन किसके बराबर है, वो है थ्री के बराबर, एक्स टू किसके बराबर है, वो है फोर के बराबर, वाई वन किसके बराबर है, वाई वन यहाँ पे टू के बराबर है, वाई टू किसके बराबर है, वो है फाइव के बराबर। यही मैंने यहाँ पे लिखा। तो अब यही वैल्यूज़ इस इक्वेशन में पुट कीजिएगा, तो वाई और एक्स को ऐसे ही रखना है, ठीक है, आपको बस x one y one x two y two का वैल्यू पुट करना है, तो वो आएगा वाई यहाँ पे ऐसे ही रखना है, वाई वन यहाँ पे टू है, is equal to y two minus y one that is five minus two divide by x two minus x one that is four minus three, x यहाँ पे उसको ऐसे ही रखना है माइनस थ्री, ठीक है। तो आपको क्या मिलेगा, इसको सॉल्व कीजिएगा, वाई माइनस टू यहाँ पे आएगा ऐसे ही, five minus two is three, four minus three is one into x minus three. इसको आप सॉल्व करो, यहाँ पे थ्री वाई माइनस टू ऐसे ही आएगा, इसको मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे हो, यहाँ पे है three into x minus three, so divide three यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा एक्स माइनस थ्री को, तो वो आएगा थ्री एक्स माइनस नाइन। और आप इस इक्वेशन को ऐसे भी लिख सकते हो, three x minus y plus nine, plus nine यहाँ पे माइनस टू है, ये यहाँ पे शिफ्ट होगा राइट हैंड साइड, तो प्लस टू आएगा इज इक्वल टू ज़ीरो। तो आपको इक्वेशन ऑफ लाइन लिखनी है, वो होता है a x plus b y plus c equal to zero. इस फॉर्म में जनरल इक्वेशन जो होती है ऑफ ए लाइन, इसी फॉर्म में इक्वेशन को लास्ट में बनाओ तो वो आएगा three x minus y minus nine plus two is minus seven is equal to zero. तो ये आपको इक्वेशन ऑफ ए लाइन यहाँ पे मिला, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, बहुत सिंपल है, आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बस आपको क्या करना है, इक्वेशन ऑफ लाइन यहाँ पे याद रखनी है, that is y minus y one is equal to y two minus y one divide by x two minus x one into x minus x one. यहाँ पे आपको x one y one given होगा, x two y two given होगा, इसको पुट कीजिएगा इसी में और फिर सॉल्व कीजिएगा, आपको इक्वेशन ऑफ लाइन मिलेगी, ठीक है। उस इक्वेशन ऑफ लाइन आपको किस फॉर्म में लिखना है, जो जनरल फॉर्म होती है हमारा, general form of equation of line, वो है a x plus b y, मैंने ये पढ़ाया था, plus c is equal to zero. Last में इक्वेशन को इसी के फॉर्म में लिखो, इसी के शक्ल में लिखो, आपको आंसर मिलेगा, ठीक।
इसके बाद देखिएगा, आप ये क्वेश्चन प्लीज़ खुद करना, ये आपके लिए होमवर्क है। Find the equation of line, फिर से आपको इक्वेशन ऑफ लाइन फाइंड करनी है जो पास होती हैं दो पॉइंट्स में, minus one comma two, four comma minus three. तो सीधे यहाँ पे x one comma y one है, ये है x two comma y two, इसको इक्वेशन में पुट कीजिएगा, y minus y one is equal to y two minus y one divide by x two minus x one into x minus x one. उस इक्वेशन में वैल्यूज़ पुट कीजिएगा, आपको लास्ट में इक्वेशन ऑफ लाइन मिलेंगी। इसको ट्राई करना और मुझे इक्वेशन ऑफ लाइन जो मिलेंगी उसको कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। उसके बाद जो हमारा कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, that is intercept form of a line. Dear students, intercept मैंने आपको समझाया था। अब अगर आपको क्वेश्चन होगा कि आप, आपको वहाँ पे कोई इक्वेशन दी गई होगी, उस इक्वेशन को आपको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखना है। वो इक्वेशन होगी लाइन की इक्वेशन, उसको आपको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखना होगा या आपको लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट निकालना होगा। आप कैसे करोगे? ये जो यहाँ पे मैंने लिखा है x by a plus y by b is equal to one, इसी को हम intercept form of a line बोलते हैं। तो ये कहाँ से आया? अब आपका क्वेश्चन ये होगा डियर स्टूडेंट्स, ये जो आपने ऊपर स्लोप फॉर्म, आप ऊपर जो आपने पढ़ा equation of a line two point formula, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अगर आप देखिएगा मैंने ये बनाया, ये देखिएगा फॉर एग्जांपल ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ठीक। यहाँ पे आपका जो ए और बी है, ये है ए, एक्स का कोऑर्डिनेट ए है, वाई का कोऑर्डिनेट यहाँ पे बी है। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे एक पॉइंट होगा, यहाँ पे दूसरा इंटरसेप्ट क्या होता है, इंटरसेप्ट जो वाई एक्सिस या एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा उसको हम बोलते हैं इंटरसेप्ट। फिर लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट क्या होता है, कितना उसने कट किया है, कितने यूनिट्स इस लाइन ने कट किया है एक्स और वाई एक्सिस को, इसको बोलते हैं लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे समझना है ये इंटरसेप्ट फॉर्म होता क्या है, intercept form of a line. तो होता क्या है डियर स्टूडेंट्स, ये देखिएगा यहाँ पे ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है। जब मैंने यहाँ पे इंटरसेप्ट डाला, ठीक है, उसने वाई एक्सिस को कट किया यहाँ पे, एक्स एक्सिस को कट किया यहाँ पे। तो अगर आपको पता होगा यहाँ पे जो ये पॉइंट मिलेगा वो क्या है, वो है डियर स्टूडेंट्स उसका एक्स कोऑर्डिनेट है और वाई कोऑर्डिनेट उसका ज़ीरो होगा। मैंने आपको ये पहले ही बताया था, अगर आपको कोई पॉइंट एक्स एक्सिस पे लाई करेगा, अगर आपको याद है नोट मैंने लिखवाया था, अगर कोई पॉइंट लाई करेगा एक्स एक्सिस पे तो जो उसका वाई कोऑर्डिनेट होता है वो ज़ीरो के बराबर होता है। तो ये जो पॉइंट है ये है ए कामा ज़ीरो, जिसको हम क्या बोलते थे, एब्सिसा, because उसको सिर्फ एक्स कोऑर्डिनेट होता है, वाई कोऑर्डिनेट उसको ज़ीरो के बराबर होता है।
और ये जो यहाँ पे पॉइंट है जहाँ पे इंटरसेक्ट हुआ वाई एक्सिस के साथ, ये पॉइंट क्या है, यहाँ पे ये वाई एक्सिस पे लाई करता है, यहाँ पे जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो मिसिंग है, वो ज़ीरो के बराबर है, तो ये पॉइंट क्या आएगा, ज़ीरो कामा बी, ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पे वाई लिया बी के बराबर, एक्स लिया ए के बराबर। ओके माय डियर स्टूडेंट्स, अगर आप अब इसको ज्वाइन करोगे, इस पॉइंट यहाँ पे ये ला, ये जो ये ए टू बी यहाँ पे ये लाइन है, इसको ज्वाइन करोगे, ये जो पॉइंट्स मिले आपको, तो आपको यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल मिला, ठीक है। तो अगर आप इसको फाइंड करोगे, ये वाला ये है लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट, अगर आप इसको फाइंड करोगे, आपको पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करनी है। यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल मिला तो वो किसके, ये है हाइपोटेन्यूस, ये है बेस, ये है एल्टीट्यूड, तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करो, ठीक है। तो वो किसके बराबर आएगा, वो आएगा hypotenuse square is equal to base square plus altitude square. यहाँ पे ऑल्टीट्यूड है ए, तो ए स्क्वायर प्लस बेस है बी, तो बी स्क्वायर। तो यहाँ पे हाइपोटेन्यूस आपको निकालना है, स्क्वायर यहाँ पे है, ये जहाँ का यहाँ राइट साइड बट रूट, ठीक है। तो आपको हाइपोटेन्यूस यहाँ पे मिला, दैट इज़ आपको ये वाला पॉइंट, आपको ये इसकी लेंथ यहाँ पे मिली, इस पॉइंट से यहाँ तक जो ये लाइन है इसकी इक्वेशन, इसका यहाँ पे आपको मिला, वो क्या मिला आपको, root of A square plus B square. तो ये जो यहाँ पे root of A square plus B square मिला, इसको हम बोलते हैं लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट। ओके, और अगर हम इस इंटरसेप्ट की फॉर्म यहाँ पे देखेंगे, intercept of a form of a line, वो किसके बराबर आएगा, x divide by A plus y divide by B is equal to one. Actual में ये होता क्या है, ये होता है x plus y is equal to A B is equal to A divide by A plus A B divide by A plus A B divide by B. ये इसके फॉर्म में होता है जब आप इसको सॉल्व करोगे। बट यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, अगर आपको गिवन होगा कि आप इंटरसेप्ट फॉर्म ऑफ, आपको इक्वेशन ऑफ लाइन गिवन होगी, उस लाइन को, उस इक्वेशन को आपको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखना होगा, तो आप इसको इस फॉर्म में लिखना वहाँ पे x by A plus y by B is equal to one. फिर अगर आपको लेंथ निकालनी होगी, आप को यहाँ पे ए है, ये बी है, वहाँ पे गिवन होगा, उसका रूट निकालिएगा, A square plus B square कीजिएगा, आपको लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट मिलेगा। ये होता है intercept form of a line. Dear students, आप क्वेश्चंस देखिएगा कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं इस पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Find the length of intercept, आपको यहाँ पे लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट निकालना है बिटवीन बोथ एक्सीज। तो बोथ एक्सीज जिसने बोथ एक्स एक्सीज को भी कट किया है और वाई एक्सीज को भी इंटरसेक्ट किया है, ठीक है। तो वही इंटरसेप्ट बनाना, तो उसकी लेंथ आपको फाइंड करना है यहाँ पे, लेकिन आपको लाइन जो वो लाइन बनी यहाँ पे, ये वाली लाइन वो गिवन है यहाँ पे five x plus twelve y is equal to sixty. Dear students, ये आपको यहाँ पे इक्वेशन ऑफ लाइन है, आपको उसको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखना है तो आपको इसके इस फॉर्म में लिखना है इसको। तो कैसे लिखोगे, ये है equation of line five x plus twelve y is equal to sixty. इसको इस फॉर्म में लिखो तो ये सिक्सटी जो है आपको यहाँ पे वन आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे वन है तो सिक्सटी यहाँ पे डिवाइड करो, ये डिवाइड जाएगा इन दोनों को। वही मैंने यहाँ पे लिखा five x by sixty plus twelve y by sixty is equal to one, यहाँ पे आएगा सिक्सटी बाई सिक्सटी तो कैंसिल होगा, यहाँ पे वन आएगा, ठीक। तो यहाँ पे कैंसिलेशन पॉसिबल है, five one are five twelve are sixty, twelve one are twelve, twelve five are sixty. तो यहाँ पे क्या मिला आपको, x by twelve plus y by five is equal to one. इसको कंपेयर कीजिएगा तो यहाँ पे ये मिला ना x by a plus y by b is equal to one, तो आपको ये क्या मिला, intercept form of a line. अब आपको क्या निकालना है यहाँ पे, लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट, वो किसके बराबर होता है, root of a square plus b square. यहाँ पे ए क्या है, इसको कंपेयर कीजिएगा x by a plus y by b is equal to one, इसी फॉर्म में है ये। यहाँ पे ए हमारा ट्वेल्व है, बी है फाइव, तो लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट होता है root of a square plus b square. यहाँ पे वैल्यूज पुट कीजिएगा, that is twelve square plus five square, twelve square is one hundred forty four, five square is twenty five. यहाँ इसका रूट लेना है, इसको प्लस कीजिएगा that is one sixty nine, root of one sixty nine होता है बराबर thirteen square, square root cancel, तो यहाँ पे आपको थर्टीन आंसर मिलेगा लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट। सो यहाँ पे जो यह ये देखिएगा, यहाँ पे आपको क्या मिला, यहाँ पे आपको ट्वेल्व कामा ज़ीरो मिला और फाइव का ज़ीरो कामा फाइव मिला। तो आपको इसकी लेंथ यहाँ पे फाइंड करनी है, वो आपको निकलेगा a square plus b square का रूट। तो इसको सॉल्व कीजिएगा, ये आया आपको थर्टीन। तो इसको कितना लेंथ है, इस इंटरसेप्ट को कितना लेंथ है, थर्टीन यूनिट्स। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा इसी पे, find the area of a triangle. आपको एरिया निकालना है एक ट्रायंगल का फॉर्म्ड बाय द लाइन. देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, जब हमने एरिया हम जब निकालते थे वहाँ पे वर्टिसेस गिवन थे, बट यहाँ पे ट्रायंगल का जो यहाँ पे ट्रायंगल यहाँ पे एरिया आपको ट्रायंगल का निकालना है, बट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो थ्री लाइन्स बनी हैं उनकी वो है एक लाइन है थ्री एक्स, उसकी इक्वेशन गिवन है three x plus four y is equal to twelve, और है एक्स एक्सीज और है वाई एक्सीज। तो आपको क्या करना है, एरिया ऑफ ट्रायंगल फाइंड करना है। कैसे करोगे आप, आपको इसी इंटरसेप्ट यहाँ पे उसी ही फॉर्म यूज़ करना है। देखिएगा कैसे, तो ये इक्वेशन है three x plus four y is equal to twelve. इसको किस फॉर्म में लिखना है? इसको x by a plus y by b is equal to one के फॉर्म में लिखो, जो हमारा इंटरसेप्ट फॉर्म ऑफ लाइन है उस फॉर्म में लिखो। तो क्या हो जाएगा, ये जो यहाँ पे ट्वेल्व है, यहाँ पे आपको वन लाना है, तो ट्वेल्व यहाँ पे डिवाइड होगा बोथ साइड्स, या आप डिवाइड कीजिएगा बोथ साइड्स बाई ट्वेल्व। तो वही मैंने यहाँ पे किया, three by twelve x four by twelve y is equal to one. One क्यों आया? बिकॉज जब आप डिवाइड करोगे twelve both side, twelve by twelve cancel होगा, यहाँ पे वन आएगा। अब यहाँ पे कैंसलेशन पॉसिबल है, three one are three, three four are twelve, four one are four, four three are twelve. यहाँ पे आपकी इंटरसेप्ट फॉर्म क्या मिला, x by four plus y by three is equal to one. ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो ये इसको कंपेयर कीजिएगा x by a plus y by b is equal to one, उस फॉर्म में मिलाना, उस फॉर्म में ये है ना। यहाँ पे ए किसके बराबर है, ए यहाँ पे फोर के बराबर है, बी यहाँ पे थ्री के बराबर है। अब आपको यहाँ पे लेंथ नहीं फाइंड करनी है, आपको एरिया निकालना है ट्रायंगल का। ठीक है, तो यहाँ पे आप एरिया निकालिए, आप सबको पता होगा कि triangle of area of triangle होता है बराबर half of base into altitude. तो यहाँ पे बेस जो मिला वो है ए और जो ऑल्टीट्यूड है वो है बी। तो आपको ए का वैल्यू भी आया और बी का वैल्यू भी आया, तो वो आपको यहाँ पे पुट करना है, तो वो आएगा वन बाई टू, ए यहाँ पे फोर है और बी यहाँ पे थ्री है, इसको यहाँ पे पुट कीजिएगा, फोर थ्री और ट्वेल्व, यहाँ पे मल्टीप्लाई में है टू, तो ये हो जाएगा cancellation, two one are two, two six are twelve. तो आपका एरिया यहाँ पे निकला किसके बराबर, six square units. Okay dear students, तो आपने अब देखा कि आप कैसे फाइंड कर सकते हो एरिया अगर आपको यहाँ पे lines the, equation of line given होगी। यहाँ पे ये ट्रायंगल है, लेकिन यहाँ पे जो एक्स एक्सीज है एक, ये है एक्स एक्सीज, ये होगी वाई एक्सीज, उसके साथ ये ट्रायंगल बनी, ऐसी ट्रायंगल बनी डियर स्टूडेंट्स। ये है एक्स एक्सीज, ये है वाई एक्सीज, तो ये फिर एक ट्रायंगल बना जब आपने इन दो पॉइंट्स को यहाँ पे ज्वाइन किया। इसकी इक्वेशन, ये जो लाइन है यहाँ पे, इसकी इक्वेशन आपको गिवन है। यहाँ पे ये एक्स एक्सीज है, ये वाई एक्सीज है, ये इक्वेशन आपको, ये जो ये लाइन यहाँ पे है, इसकी इक्वेशन गिवन है। आपको एरिया का, ट्रायंगल का यहाँ पे एरिया निकालना है। तो आप क्या कीजिएगा, आप लिखिएगा इसको x by a plus y by b plus is equal to one, उस फॉर्म में लिखिएगा intercept form of a line. तो यहाँ पे इंटरसेप्ट ही बना, अगर आप यहाँ पे ऑब्जर्व करोगे यहाँ पे ये आपका इंटरसेप्ट ही बना, तो इंटरसे-, इंटरसेप्ट बना, उसका एरिया आपको अब, अब यहाँ पे निकालना है इस ट्रायंगल का, वो होता है बराबर one by two A cross B base into altitude. यहाँ पे बेस ये वाला है दैट इज़ ए, ऑल्टीट्यूड ये है दैट इज़ बी, इसको यहाँ पे प्रोडक्ट कीजिएगा, आपका एरिया फाइंड होगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हमारा two dimensional coordinate system finish हुआ। तो अब हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा, थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट सिस्टम पे। Okay dear students, keep watching, best of luck, thank you.
मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।